आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question में हमसे क्या पूछा गया, देखो methanol है CH3OH, उसको मैन्युफैक्चर किया है, किसकी रिएक्शन हुई है, कार्बन डाइऑक्साइड और hydrogen in the presence of a catalyst. ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं रिएक्शन लिखूँ जो इन्वॉल्व है, methanol CH3OH, one carbon होता है हमारा methanol में, और ये कैसे प्रोड्यूस होगा, देखो CO plus two H two. ठीक है, इन्होंने ये हमें रिएक्शन गिवन है और यहाँ पे हमारा ये methanol प्रोड्यूस किया गया। और यहाँ पे हमें गिवन है जो DeltaH naught की वैल्यू है वो गिवन है मुझे कितना, minus ninety one kilo joule for this reaction. एक catalyst यूज किया गया। तो हमें बताना है कि अगर मैं अमाउंट, अ, अमाउंट ऑफ methanol पे क्या होगा जब equilibrium mixture रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में क्या करेंगे हम, it is subjected to the rise in the temperature. ठीक है, equilibrium में ये फाइन। तो देखो ये क्वेश्चन हमारा कैसे होगा, देखो अगर इस तरीके का क्वेश्चन होते है, रिएक्शन गिवन है और हमें कोई चेंज गिवन है और उसके बाद हमें उसका इफेक्ट बताना है, तो these questions are based on Le Chatelier's principle. वो हमें क्या कहता है, देखो अगर हम किसी भी तरीके का, अगर हमारा सिस्टम पहली बात तो equilibrium में है और हम उसको सब्जेक्ट करें किसी भी चेंज से, लेट सपोज मैं हम उसमें कंसंट्रेशन का चेंज कर रहे हैं, टेम्परेचर का कर रहे हैं, प्रेशर का कर रहे हैं, नंबर ऑफ मोल्स का कर रहे हैं, तो सिस्टम क्या करता है, सिस्टम इस चेंज को अंडू करता है। मतलब कैसे, equilibrium उस डायरेक्शन में मेरा ये शिफ्ट कर देता है ताकि जो भी हमने चेंज किया है उस चेंज को वो अंडू कर दे, to undo the effect of that change. मतलब क्या हुआ कि जो चेंज हमने प्रोवाइड किया उस चेंज को वो क्या करता है, काउंटर बैलेंस, उसको अंडू करता है equilibrium को उस डायरेक्शन में शिफ्ट करा के। फाइन, तो देखो ये मेरी रिएक्शन है। सबसे पहले हमें बताना है कि temperature पे क्या फर्क पड़ा है। तो जब भी हमें temperature पे बताना होता है तो वो हम मेजरली कैसे बताते हैं, वो हम डिफाइन करते हैं। पहले प्रोसेस पता होना चाहिए कि हमारा प्रोसेस एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है। ठीक है, एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक है। तो देखो यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, DeltaH की वैल्यू नेगेटिव है, मतलब हीट रिलीज हुई है, हीट रिलीज हुई है तो इसका मतलब मेरा प्रोसेस एक्सोथर्मिक गिवन है। प्रोसेस मुझे गिवन है एक्सोथर्मिक। एक्सोथर्मिक में हमारी क्या होती है, प्रोडक्ट में हीट रिलीज होती है। तो एक तरीके से सिंप्लीफिकेशन के लिए समझ सकते हैं कि प्रोडक्ट की तरह रोल प्ले कर रहा है हीट, और एंडोथर्मिक में हमारा हीट क्या होता है, एक रिएक्टेंट की तरह रोल प्ले करता है क्योंकि वहाँ एब्जॉर्ब हो रही है। तो देखो अगर हमने temperature को इंक्रीज किया, temperature बढ़ाया, तो मतलब क्या कर रहे हैं हम, प्रोडक्ट की साइड डायरेक्शन मूव हो रहा है, मतलब प्रोडक्ट इंक्रीज हो रहा है। तो क्या करेगा equilibrium, क्या करेगा equilibrium उसको अंडू करने के लिए रिएक्शन को शिफ्ट कर देगा कहाँ पे, इन द बैकवर्ड डायरेक्शन।
ठीक है, एक्सोथर्मिक के केस में हमने बात की है, जब मैंने क्या किया है, टेम्परेचर को राइज किया, जिसके वजह से क्या होगा, टेम्परेचर राइज तो हीट ज़्यादा इवॉल्व होगी, हीट ज़्यादा इन्वॉल्व हो रही है तो प्रोडक्ट की फॉर्मेशन ज़्यादा हो रही है, इसलिए Equilibrium में क्या होगा, हमारा ली चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग सिस्टम मूव करेगा बैकवर्ड डायरेक्शन में, ताकि रिएक्टेंट की अमाउंट ज़्यादा हो जाए। और रिएक्टेंट हमारे क्या है यहाँ पे, CO2H2, तो अगर रिएक्टेंट की साइड मूव करेगा तो methanol का अमाउंट डिक्रीज हो जाएगा, तो amount of methanol will decrease, जो मुझे गिवन है ऑप्शन नंबर बी में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हुआ हमारा, पार्ट बी। ठीक है, थैंक यू।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।